जय भीम दोस्तों, कल उत्तर प्रदेश के साथ साथ पांच राज्यों में चुनाव का जो है अंतिम चरण है, सातवां चरण का चुनाव कल होना है और उत्तर प्रदेश की जनता कल किसकी सरकार बनेगी यह तय करने के लिए जो है कल वोटिंग करने वाली है उत्तर प्रदेश के साथ साथ पांचों राज्य में। लेकिन चुनाव तो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद संघर्ष कौन करेगा सड़क पर? उसके बाद जब शोषण अत्याचार होगा, आपके हक अधिकार को छीना जाएगा, लूटा जाएगा, तब उस समय सड़क पर कौन उतरेगा? इसी को लेकर हम अपने टीम के साथ आज चर्चा करने वाले हैं। और चंद्रशेखर आज़ाद ने एक बहुत बड़ा ट्वीट किया है, जो भारत के प्रधानमंत्री को उन्होंने मार्केटिंग प्रधानमंत्री बताया है। दरअसल पूरा ट्वीट क्या है वो हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। रूस और Ukraine के बीच हो रहे विभीषक में दो भारतीय छात्रों की मौत हो चुकी है, एक को गोली लगी है। अभी भी सैकड़ों छात्र, भारतीय छात्र छात्राएं पानी पीने के लिए मोहताज हैं। उनको वापस लाने का खोखले राष्ट्रवादी अपनी ब्रांडिंग में लगे हुए हैं। इसलिए मार्केटिंग पीएम को उनकी ड्यूटी याद दिलाने के लिए 9 मार्च को सातवां चरण का चुनाव खत्म हो जाएगा कल, और 9 मार्च को आज़ाद समाज पार्टी दिल्ली स्थित रूस Ukraine के दूतावास का घेराव करेगी। यह बहुत बड़ा खबर है। चंद्रशेखर आज़ाद ने ट्वीट कर दिया है कि जो है कि रूस और Ukraine के बीच में जो युद्ध हो रहा है, उसका जो दिल्ली में दूतावास है दोनों देश का, उसका वह घेराव करेंगे। उन्होंने आगे लिखा है कि हम भारत के जो छात्र छात्राएं हैं उनके परिवार के साथ खड़ा हैं पूरी तरह से। इसी मुद्दे पर हमारे साथ हमारे सहयोगी बात करने के लिए दो मुद्दा हमारे पास है। पहला तो जो चंद्रशेखर आज़ाद रावण जो घेराव करने वाले हैं वो, और कल जो अंतिम चरण का चुनाव है उसमें जो सरकार तय करनी है ये जनता किस तरह से वोटिंग करे अपना, चूँकि सातवें चरण का चुनाव उसी में वो निर्णय लेंगे, किस तरह से देखते हैं?
जी, Live Buddha देखने वाले सभी दर्शकों को और मेरे तरफ से जय भीम। देखिए, कल यूपी का और संग संग पांच राज्य का जो चुनाव है वो चुनाव का अंतिम दिन है। तो मैं जितने भी वोटर्स हैं उनसे मैं यही आग्रह करूंगा कि आप कल जो है अंतिम दिन है चुनाव का, और आप मुद्दे के ध्यान में रख कर आप वोटिंग कीजिएगा। आपका शिक्षा, आपका स्वास्थ्य, आपका एजुकेशंस, ये महंगाई का दौर किस तरह से पड़ रहा है जनता पर, ये तमाम बातें को लेकर मद्देनज़र रखते हुए आप वोटिंग कीजिएगा, न कि गाय, गोबर, गौमूत्र, गौ रक्षा, ये तमाम तरह के बातें, मंदिर, मस्जिद, ये सबको साइड में रख के आपको शिक्षा के लिए वोट करना चाहिए, आपको स्वास्थ्य के लिए वोट करना चाहिए, आपको नौकरी के लिए वोट करना चाहिए, रोज़गार के लिए वोट करना चाहिए। मैं यही जो वोटर्स हैं यूपी और तमाम पांच राज्यों के जो राज्य के जो वोटर्स हैं उनको यही मैं अपील करूंगा कि आप लोग पार्टी कोई भी हो, आप लोग सिलेक्शन कीजिए, लेकिन उन्हीं को आप वोट दीजिए जो आपके अधिकार के लिए लड़ाई लड़ रहा है। Number one. Number two, Chandrashekhar Azad ने ट्वीट किया है कि जो रूसी और Ukraine दूतावास है घेराव करने के लिए। वो देखिए, एक बात है चंद्रशेखर आज़ाद रावण में, देखिए चुनाव खत्म हो रहा है, वो चाहते तो ये ट्वीट नहीं करते, वो चाहते तो घेराव नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ चुनावी रणनीति को वो अपनाते तो ये ट्वीट नहीं करते कि हम जाएंगे दिल्ली में घेराव करने के लिए। यानी चुनाव से उनका कोई लेना देना नहीं है। वो सड़क, वो सत्ता में रहे या सत्ता से बाहर रहे, उनका काम है सड़कों पर संघर्ष करना और जो अन्याय कर रहा है उसके अन्याय के खिलाफ लड़ना। इसीलिए जहाँ तक हमारी समझ है, इसीलिए वो ट्वीट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम जित-, जितना भी, अ, जो मोदी ब्रांडिंग करने में लगे हुए हैं, मार्केटिंग करने में लगे हुए हैं, उनको याद दिलाने के लिए चंद्रशेखर आज़ाद ने ट्वीट किया कि हमको सत्ता में लाइए, लाइए या सत्ता से बाहर रहिए, हम आपके सवालों पर हमेशा लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे। जी।
बाकी तय करना आप लोगों का है, आप लोग किस किस पार्टी को सरकार में लाते हैं, किसको वोट करते हैं, ये आपका निजी मामला है। लेकिन आप देखिए कि आपके लिए कौन संघर्ष कर रहा है। आज जो Ukraine में भारत के जो इतने छात्र फंसे हुए, हज़ारों छात्र फंसे हुए, ये क्यों फंसे हुए? क्योंकि हमारे देश में शिक्षा व्यवस्था सही नहीं है, हमारे देश में यूनिवर्सिटी की कमी है, हमारे देश में कॉलेज की कमी है, हमारे देश में शिक्षा महंगा है, इस वजह से लोग दूसरे देश जा रहे हैं। इसलिए तमाम मुद्दों को देखते हुए आप लोग है अपना वोटिंग करें और अपना भविष्य पाँच साल के लिए तय करें, जो आपके हित में हो उसी को वोट करें। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय भीम, जय भारत। अगर यह वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो शेयर ज़रूर करें। अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें।